Hello friends, welcome to my channel. तो आज बनाएँगे हम ग्रीन चिकन, जिसको Chicken stew भी कहते हैं, बहुत आसान से तरीके से और कम इंग्रेडिएंट्स के साथ।
वो भी बहुत
तो चलिए रेसिपी को शुरू करते हैं। मैंने लिया है यहाँ पर लहसुन की कलियाँ, पुदीना, हरी मिर्चें, फ्रेश धनिया, जिंजर और थोड़ी सी काली मिर्चें। इन सभी को मैं जार के अंदर डाल रही हूँ। थोड़े से काजू मैंने यहाँ पर क्रश करके लिए हैं। थोड़ा पानी डाल करके इसको अच्छे से ग्राइंड कर लेंगे। ग्रीन पेस्ट हमारा तैयार हो गया है। कढ़ाई में डालेंगे मस्टर्ड ऑयल। इसको मैंने अच्छे से गर्म करके ठंडा कर लिया है। देन डालेंगे इसमें ज़ीरा, तेज पत्ता, थोड़े से खड़े गरम मसाले डालेंगे जो भी आपके पास अवेलेबल हो। हल्का सा स्टिर कर लेंगे ताकि इनकी जो खुशबू है वो ऑयल के अंदर आ जाए अच्छे से।
से
एक बड़ी प्याज को स्लाइस करके मैंने इसके अंदर डाल दिया है।
प्याज
इसको हमने ब्राउन नहीं करना है, बस जब तक ये ट्रांसल्यूसेंट हो जाए तब तक पकाएँगे इसको। प्याज हमारी ट्रांसल्यूसेंट हो गई है। अभी इसमें मैं हाफ़ के जी चिकन डाल रही हूँ और इसको अच्छे से भून लेंगे। दो मिनट चिकन को फ्राई करने के बाद इसमें अपना ग्रीन पेस्ट डाल देंगे। अब इस पेस्ट के साथ हम चिकन को थोड़ा सा सौटे कर लेंगे। अब इसमें डालेंगे एक चम्मच नमक, आधा चम्मच भुना हुआ जीरा, एक चौथाई चम्मच हल्दी, एक छोटा चम्मच धनिया पाउडर, आधा चम्मच गरम मसाला। सभी को अच्छे से चला लेंगे। अगर आपको मेरी वीडियोस हेल्पफुल लगती हो तो प्लीज़ लाइक कर दिया करो और अपनी फ्रेंड्स एंड फैमिली के साथ शेयर भी कर दिया करो। आधा चॉप किया हुआ टमाटर मैं इसमें डाल रही हूँ और अब इन सभी को चला के अच्छे से ढक कर के इसको पकाएँगे हम पाँच से छः मिनट के लिए। छः से सात मिनट हुए हैं तो हमारा मसाला काफ़ी अच्छे से भुन गया है। अभी मैं डाल दूँगी इसमें आधा कप पानी। पानी आप अपने हिसाब से डालें। मुझे ग्रेवी थोड़ी सी तीखी पसंद है, इसलिए मैंने थोड़ा कम पानी डाला है। थोड़ा सा मैंने यहाँ पर जायफल का पाउडर लिया है और मैं इसको बिल्कुल एंड में डाल रही हूँ। इसका जो एक खुशबू होती है ना, वो बहुत ही अच्छी आती है। पाँच से छः मिनट तक इसको और पकाना है। देखिए झटपट से हमारा ग्रीन सालन या फिर स्ट्यू कह लो बनकर के एकदम तैयार हो गया है। इसका स्वाद एकदम ज़बरदस्त आता है, आप ज़रूर से ट्राई करना।